दादा जी अपनी जान लेना कानुनन जुर्म है आप जीवन भर अध्यापक रहे यही शिक्षा दिये क्या लोगों को अभी सुमर में यह सब हरकत करना आपको अच्छा लगता है बिल्कुल गलत बात इतना बता दे रहे हैं अब की बार हम आपको समझा के छोड़ दे रहे है अब सरकार ने पेंसन बंद कर दिये हैं हम कहां जाएं बच्चे हमारी कुछ देखवाल नहीं कर रहे हैं ऐसी स्थिती में मरजा नाहीं बेहतर है अर्टो सरीर में इतनी ताकत भी नहीं है कि कोई काम हम कर सके हमको रास्ता बताईए कि हम कहां जाएं क्या करें जीवन भर ए में आप खरता चला पाएंगे क्या परिवाद का बिना वजा की बात मुत करिए मैटा पेंसन बुढाते का सारा होती है अब इस पूमर में लोगों के आगे हाथ पहलाना अपने खर्चे के लिए कहां तक जायज है तुम ही लोग कुछ पैसला करो हम लोगों का अरे तो का तांडव कर रहे हैं अच्छा लगता है क्या यह सब अब बिन अकिल बुद्ध के बात न करते हो साहब तो बहुत नहीं रहा जवन दमवा यकमुस्त मिला रहा वकाल लरिकवय अनके लगा रहाज्या है ना वकाल दय देते तो उनका नरक होई जात यही जिंदिगी महिया यह सब हम कुछ नहीं जानते बे सिर्पायर की बात मत करिये जो गलत है वो सभी के लिए गलत है बुजर घोकर यह काम बिल्कुल सुभा नहीं देता है दुबारा आइसा कुछ अगर हमारे संग्यान में आया तो जेल में डाल देंगी जिंदिगी जेल में बीच जाएगी त आप तो था बाद सुन ले वेकार के दोगली नीत के विशेमत तुह जाने पड़ी दोहरी नीत बिल्कुल बदास के बाहर है उसको बढ़ापे में भगवान भरो से छोड़ने का प्रबंद करेंगे तो यह सब चीजें आपको देखनी पड़ेगी जाननी पड़ेगी बबाजी आप बज़ूर्ग आदमी हैं मामले को सांथ करना सीखिए आगे में घी डालने का काम कर रहा है उसपर आप क्यों नहीं बोल रहे हैं हम बोल रहे हैं तो हम दोसी हो गये हैं यह नीत बरदास के बाहर है बज़ूर्गों को उनका हक मिलना चाहिए जिसने आजीवन इमानदारी और निष्ठा से काम किया उसका प्रतिफल उसको बुढ़ापे में दिया जाना चाहिए देखे ऐसा है बेसिर्पयर की बात करेंगे आप लोग तो हम जेल बिजवा देंगे सभी को ना जान लेजे यह जो काम इन्होंने का प्रयास किया है दुबारा नहीं होना चाहिए आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है गजब कजब अबर्दस्ती बतुआ लागे उसा है तो मने हर यक जिम्मेदारी निभाव एक काम खाली नागरिक करें तरकार और शासन सत्ता के कवना जिम्मेदारी नाई पनत अपने नागरिक के प्रति आए बताओ आओ प्रेम सम्मान से प्यास आई थे जिम्मेदार नागरिक हुए फर्ज निभाई थे तो तु जबर्दस्ती करें पुतार हुए गबाटो एक काम करो ले चलो हमें सब का जियल में डाल देओ कम से कम दूजून के खाना मिली यह जबर्दस्त महंगाई बेरजगारी और बिना प्रेंसन के जिल्लत भरी जिन्दगी जियस अथा है जियल मा बैट का हमेरे सवापन जिन्दगी काट दे लए चलो हम सब चलिए बाट देखिते कतना बढ़ा हिल तो आज जियल है अब कतना मने जियल मा डा रहा था तु हाँ बच्चा यह सबसे सठीक पढ़ेगा कम से कम सक पूरबक रही है हम देखते हैं आगे क्या होजबता है इसमें हम प्रयास करेंगे